प्रिय विद्यार्थियों, RCI Bansur की ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम फिजिक्स में पढ़ने जा रहे हैं द्रव्य तरंगों की अवधारणा, डी ब्रोगली की परिकल्पना एवं द्रव्य तरंगों की तरंग दैर्ध्य के बारे में अध्ययन करेंगे। हमने इससे पहले की वीडियो में अध्ययन किया था प्रकाश की द्वैत प्रकृति के बारे में कि प्रकाश की दोहरी प्रकृति पाई जाती है। तो आज हम उसके बारे अध्ययन करेंगे इसके बारे में। तो सन 1923-24 के अंदर फ्रांस के एक वैज्ञानिक हुए जिनका नाम था डी ब्रोगली। उन्होंने एक परिकल्पना दी, डी ब्रोगली ने। उन्होंने ये बताया कि जिस प्रकार तरंगों के रूप में विकिरण ऊर्जा से कणों के लाक्षणिक गुणों को संबंध किया जाता है, विकिरण ऊर्जा से कणों के लाक्षणिक गुणों को संबंध किया जाता है, उसी प्रकार द्रव्य जो कण होते हैं, द्रव्य कण तरंग के रूप में व्यवहार करने चाहिए। उन्होंने बताया कि जिस प्रकार तरंगों के रूप में विकिरण ऊर्जा से कणों के लाक्षणिक गुणों को संबंध किया जाता है, ठीक उसी प्रकार से गतिशील जो द्रव्य कण होते हैं वो भी तरंग के रूप में व्यवहार करने चाहिए। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि जो द्रव्य कण होते हैं, जैसे प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है आदि भी गतिशील अवस्था में तरंग प्रकृति दर्शानी चाहिए। उन्होंने ये बात कही। तो इससे स्पष्ट होता है कि जो हमारे द्रव्य जो कण होते हैं, जैसे प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, ये भी गतिशील अवस्था में तरंग प्रकृति रूप में व्यवहार करने चाहिए। फिर उन्होंने बताया कि इन द्रव्य कणों से संबंधित जो तरंग दैर्ध्य है, उस तरंग दैर्ध्य को ही डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य कहा जाता है और उस तरंग को डी ब्रोगली तरंग कहा जाता है। यानी द्रव्य कणों से संबंधित तरंग को डी ब्रोगली तरंग कहा जाता है और उनके तरंग दैर्ध्य को डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य कहा जाता है। उन्होंने बताया कि ये जो डी ब्रोगली जो तरंग होती है वो ऊर्जा के या पैकेट रूप में उसको हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं, जैसे इस प्रकार से। तो जो हमारी डी ब्रोगली जो तरंग होती है उसका डायग्राम हम इस तरह से ऊर्जा के पैकेट रूप में हम उसको इस प्रकार दर्शा सकते हैं। ये माने हमारा कण हो गया। तो ये कण इस प्रकार से, माने द्रव्य कण है जिस प्रकार से तरंग रूप में ये चल रहा है, यानी यहाँ द्रव्य कण एक तरंग का व्यवहार कर रहा है। तो ये सिद्धांत हमारा यही कहता है कि जो हमारे द्रव्य कण होते हैं, ये द्रव्य कण जो द्रव्य कण है ये एक तरंग के रूप में व्यवहार करने चाहिए। ये बात उन्होंने कही थी। तो ये स्पष्ट होता है। वैसे हम जानते हैं कि जो तरंग है वो एक ऊर्जा का रूप होता है। तो ये जो तरंग है ये पैकेट के रूप में, ऊर्जा के रूप में संचरित होती है। फिर हम बात करते हैं द्रव्य तरंगों की तरंग दैर्ध्य के बारे में। इसके बाद अगला पॉइंट आता है द्रव्य तरंग की तरंग दैर्ध्य। इसके बाद में द्रव्य तरंग की तरंग दैर्ध्य, ये हमारा अगला पॉइंट आता है।
तरंग दैर्ध्य। तो हमें अब द्रव्य जो तरंग है, जैसे प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, यानी कि हम तरंग दैर्ध्य का हमें सूत्र प्राप्त करना है। अपन जानते हैं कि जो हमारा फोटोन होता है, कि जो फोटोन की जो ऊर्जा होती है वो E बराबर क्या होती है, एच न्यू, जहां न्यू फोटोन की आवृत्ति, एच प्लांक नियतांक, ई फोटोन की ऊर्जा होती है। माना ये नंबर 1 समीकरण से डाल लेते हैं। फिर अपन जानते हैं कि जो हमारा आइंस्टीन वैज्ञानिक ने एक संबंध दिया था, यानी आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध से हम जानते हैं E बराबर क्या होता है, mc square होता है। ये हमारा नंबर 2 समीकरण है। हाँ, अगर हम समीकरण देखो 1 और 2 की तुलना करें तो यहां से हम कह सकते हैं कि भाई एच न्यू बराबर क्या हो गया, mc square हो गया। यहां से हम द्रव्यमान का मान निकालना चाहे तो भाई ये इसके बट्टे में आ जाएगा सी स्क्वायर, तो यह जाएगा m बराबर h nu upon c square. हमने m का मान यहां से निकाल लिया। अब हमें तरंग दैर्ध्य ज्ञात करना है। अपन जानते हैं कि संवेग जो होता है, तो बताओ संवेग p बराबर क्या होता है, संवेग p बराबर होता है mv, द्रव्यमान गुणा वेग होता है, mv होता है p बराबर। अब यहां से m का मान निकाले, m का मान यहां रख देंगे तो ये हो जाएगा p बराबर m का मान रख दो इसके अंदर, तो हो जाएगा p बराबर m मतलब h nu upon c square. अब देखो यहाँ चूंकि हम उसकी वेग की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो वेग है वो क्या हो जाएगा, mc, तो हो जाएगा mv। या अगर हम c प्रकाश के वेग की बात करें, यहाँ देखो न्यू यहाँ पे आवृत्ति हो गई एच न्यू है ना, हाँ तो यहाँ पे एच न्यू ही है, तो एच न्यू जो है तो हमने m का मान रख दो तो m का मान हो गया h nu upon c square, तो h nu upon c square into आ गया v, v यहाँ पे वेग है। अब यदि v प्रकाश का वेग हो तो ये हो जाएगा p बराबर h nu upon c square into c। अगर v प्रकाश का वेग c हो तो c c cut जाएगा, तो ये आ जाएगा p बराबर h nu upon c। देखो हम न्यू को यहां लिख सकते हैं, यानी यहां से ये हो सकता है p बराबर h upon जो है c upon new हो सकता है। ये बात वही है, न्यू पर चला जाएगा तो h nu upon c। अपन जानते हैं कि चूंकि लैम्बडा बराबर होता है c upon new, तो यहां आ जाएगा लैम्बडा, तो यहां से जो p का मान हमारा है वो आ जाएगा p बराबर h upon lambda आ जाएगा। तो ये हमारा संबंध आ गया तरंग दैर्ध्य, प्लांक नियतांक और p के जो संवेग यहाँ p है, p के अंदर।
अब देखो हम आगे हम जानते हैं कि ये हमारा संबंध प्राप्त हमारा हो गया। अब हमें P यहाँ पे अगर यहाँ से लैम्बडा का मान निकाल ले तो भाई लैम्बडा तरंग दैर्ध्य है, तो यहां से लैम्बडा बराबर क्या हो जाएगा, h upon P हो जाएगा। अब यदि जो हमारे द्रव्य कण है, ये द्रव्य कणों का द्रव्यमान तो m हो, यदि उनका वेग v हो, तो यहां से लैम्बडा इक्वल भाई क्या आ जाएगा, h upon P, P का मतलब हो जाएगा mv, m द्रव्यमान इंटू v वेग हो जाएगा, p बराबर mv होता ही है। तो ये हमारा संबंध आ गया। तो ये हमारा जो समीकरण है इसको हम डी ब्रोगली तरंग समीकरण कहते हैं, जो हमने इसका समीकरण प्राप्त किया है। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में अध्ययन करेंगे। Thank you.